सभी को जय हिंद। मैं नितिन निकोडे स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने YouTube channel mission NCC the way of success में। देखिएगा जितने भी कैडेट्स लाइव आ चुके हैं, मुझे फटाफट जल्दी से रिस्पॉन्ड करें, कमेंट बॉक्स में जल्दी से कमेंट करें, जल्दी से चार्ट बॉक्स में बताएं कि भाई आज की क्लास में कौन-कौन प्रेजेंट है। B CERTIFICATE वालों का जो एग्जाम है अभी जल्द से जल्द आ रहा है, तो उनकी B CERTIFICATE वालों की प्रिपरेशन भी करवाना है। तो हम एक B CERTIFICATE का ओरिजिनल QUESTION PAPER हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले, जो कि 2019 का ये पेपर है। 2019 के NCC के B CERTIFICATE के Exam में कैसे क्वेश्चन पूछे थे ये आपको आज पता चलेगा। और साथ में चाहे आप NCC आर्मी विंग के कैडेट हो, नेवी विंग के कैडेट हो या एयर विंग के कैडेट हो, आप सभी के लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होगा। ठीक है, एक QUESTION PAPER को हम 2019 का QUESTION PAPER डिस्कस करने वाले हैं, तो फटाफट आप जल्दी से जुड़ जाइए। ठीक है, अगर आप सभी इस वीडियो को कंप्लीट हो जाने के बाद देख रहे हो, लाइव हो जाने के बाद देख रहे हो, तो आप सभी को इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट, आपका नाम कमेंट करना है। ठीक है, इससे मुझे ये पता चलता है कि कितने कैडेट्स तक ये वीडियो पहुंच रहा है। ठीक है, तो बिल्कुल बहुत सारे बच्चे आ चुके हैं, तो चलिए बिल्कुल स्टार्ट करेंगे आज की क्लास को। तो मैं आप सभी को एक यहाँ पे एक बात बता दूं कि इस वीडियो में मैं आप सभी को सिर्फ क्वेश्चन बताऊंगा। ठीक है, क्वेश्चन बताऊंगा कि 2019 के पेपर, पेपर में, B CERTIFICATE के पेपर में कैसे क्वेश्चन पूछे गए, और इसके जो आंसर है वो मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। सिर्फ हम अभी क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, ताकि आपको एक थोड़ा सा एक हिंट मिल जाए, आपको एक थोड़ा बेसिक आइडिया मिल जाए कि एग्जाम का लेवल कैसे होता है और क्वेश्चन कैसे पूछते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करेंगे बिल्कुल। तो आप देख सकते हो 2019 का ये पेपर है, कॉमन सब्जेक्ट। ठीक है, ऑल विंग के लिए S D S W, senior wing and senior division दोनों के लिए, ऑल विंग्स, चाहे आप आर्मी विंग्स के हो, नेवी के हो या एयर विंग्स के हो, सभी के लिए। ठीक है, तो आप देख सकते हो ड्रिल, और यहाँ पे 3 घंटे का समय होता है आपके B CERTIFICATE के Exam के लिए। और हमेशा याद रखो ड्रिल के बारे में कितने मार्क्स के लिए पूछा जाता है B CERTIFICATE के Exam में, तो 10 मार्क के लिए ड्रिल के ऊपर पूछा जाता है। क्लियर है? चलिए, तो पहला क्वेश्चन देखो आप, ड्रिल कितने प्रकार की होती है और उनके नाम लिखो। ठीक है, आपको यहाँ पे ड्रिल के टाइप्स लिखना है और उनके नाम क्या है, कौन से नाम है वो लिखना है, जो कि 2 मार्क्स के लिए क्वेश्चन पूछा गया, आप देख सकते हो इस साइड में। ठीक है, अब ये मैंने उस पेपर की फोटो निकाली है इसलिए थोड़ा सा आपको ब्लैक टाइप दिखाई देगा, लेकिन आप आपके वीडियो की क्वालिटी थोड़ा सा बढ़ाओ तो आपको ये वीडियो अच्छे से दिखाई देगा। ठीक है, चलिए उसके बाद सेकंड क्वेश्चन देखते देखो आप, ड्रिल के सिद्धांत क्या है, प्रिंसिपल्स ऑफ ड्रिल आपको लिखना है। तो ये 2 मार्क का क्वेश्चन पूछा गया 2019 के पेपर में। वर्ल्ड ऑफ कमांड के भागों के नाम लिखो। वर्ल्ड ऑफ कमांड के भागों के नाम, कितने वर्ल्ड ऑफ कमांड होते हैं भाई, उनके नाम आपको लिखना है, जो कि 2 मार्क का ये भी क्वेश्चन है। चलिए उसके बाद समीक्षा कदम में कितने, समीक्षा कदम पे कितने कदम पर थम किया जाता है, समीक्षा कदम में कितने कदम पर थम किया जाता है, ये भी दो मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा गया है। टेंशन ना लीजिएगा, इसके आंसर भी हम देखेंगे, लेकिन वो नेक्स्ट वाली क्लास में इसके आंसर बताऊंगा, ठीक है। आपको थोड़ा सा अभी हिंट मिल जाएगा कि क्वेश्चन कैसे पूछते हैं, क्वेश्चन का लेवल कैसे होता है, ये आपको पता चल जाएगा, ठीक है। हम इसके आंसर भी डिस्कस करेंगे, लेकिन वो नेक्स्ट वाली क्लास में। चलिए उसके बाद अब रिक्त स्थानों की पूर्ति करो, जो कि दो मार्क के लिए पूछा गया है। तो इसमें पहला क्वेश्चन है कि इंडिया में ड्रिल की शुरुआत कब से हुई, ठीक है। इंडिया में ड्रिल की शुरुआत कब से हुई और फील्ड एरिया में जो ड्रिल की जाती है उस ड्रिल को क्या कहते हैं, फील्ड एरिया में की वाली की जाने वाली ड्रिल को कौन सी ड्रिल कहते हैं, ठीक है। अगर आप, मुझे लगता है कि इजी इजी क्वेश्चन है, B सर्टिफिकेट के एग्जाम में इजी इजी क्वेश्चन आते हैं, टेंशन ना लीजिए, आप आराम से सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। चलिए उसके बाद बात करते हैं वेपन ट्रेनिंग, ठीक है। वेपन ट्रेनिंग शस्त्र प्रशिक्षण, शस्त्र प्रशिक्षण के ऊपर 35 मार्क के लिए पूछा जाता है, 35 मार्क के लिए, याद रखो सभी, ठीक है। आप इस साइड में देखोगे ना तो आपको जो है इधर इस साइड में आपको मार्क्स भी दिखाई देंगे कि ये क्वेश्चन कितने मार्क्स के लिए पूछा गया था, क्लियर है। चलिए तो देखिए पहला क्वेश्चन है वेपन ट्रेनिंग में फायरिंग पोजीशन कितने प्रकार के होते हैं और उनके नाम लिखो। भाई हम जब फायरिंग से हम जब राइफल से फायरिंग करते हैं तो कितने पोजीशन से करते हैं, फायरिंग पोजीशन के कितने प्रकार होते हैं और उनके नाम लिखो। तो ये पांच मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा गया, आप देख सकते हो। चलिए उसके बाद बात करते हैं पॉइंट टू टू राइफल की लंबाई व वजन लिखो। भाई पॉइंट टू टू राइफल की लंबाई कितनी होती है, लेंथ कितनी होती है और साथ में पॉइंट टू टू राइफल का वजन कितना होता है, ये भी आपको लिखना है। ये भी पांच मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा गया है। 2019 का पेपर हम डिस्कस करने वाले डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है, आप देख सकते हो। 7.62 mm राइफल के मैगजीन में कितने राउंड भरे जाते हैं, ये भी पांच मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा गया है। इतने इजी इजी क्वेश्चन है, वन मार्क के क्वेश्चन है भाई, ये इन्होंने पांच मार्क के लिए पूछा गया है, ठीक है। अगर आपकी पढ़ाई अच्छे से डीप में है तो आप आराम से, यहाँ पे इतना वन लाइनर क्वेश्चन है ये वाला, लेकिन आपका जो पूछा गया है वो पांच मार्क के लिए क्वेश्चन पूछे गए। तो फायरिंग के वसूल क्या है, फायरिंग के वसूल क्या है, ये दस मार्क के लिए पूछा गया है, ठीक है, आप देख सकते हो यहाँ पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन की ओर बढ़ते हैं। 7.62 mm LMG के पांच बड़े भागों के नाम लिखना है। LMG के 7.62 mm LMG के पांच बड़े भागों के नाम लिखना है, जो कि ये क्वेश्चन पूछा गया था पांच मार्क के लिए, ठीक है, 2019 में पांच मार्क के लिए पूछा गया था। उसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि पॉइंट टू टू डिलक्स राइफल के गुण लिखो भाई। पॉइंट टू टू डिलक्स राइफल की क्वालिटीज लिखना है, जो कि ये भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में पांच मार्क के लिए पूछा गया है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप अभी से इसको रट लो, इसके आंसर फाइंड करो और टेंशन ना लो। मैं नेक्स्ट वीडियो में ना आपको इसके आंसर भी प्रोवाइड कर दूंगा, उसके बारे में को आप बिल्कुल भी टेंशन ना करिए, ना लीजिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अब नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर जो हमारा थर्ड पार्ट आता है वो होता है भाई मिसलेनियस। मिसलेनियस में सब कुछ चीजें मिक्स होती है, जो कि मिसलेनियस 200 मार्क का होता है और मिसलेनियस में सब टॉपिक होता है भाई एनसीसी। एनसीसी के ऊपर के मिसलेनियस में कितने मार्क्स के लिए पूछा जाता है, तो पांच मार्क के लिए पूछा जाता है।
तो पहला क्वेश्चन है इसमें, एनसीसी की B सर्टिफिकेट की परीक्षा के लिए क्या-क्या शर्त पूरी होनी चाहिए। एनसीसी की B सर्टिफिकेट की परीक्षा के लिए क्या-क्या शर्त पूरी होनी चाहिए, ठीक है। जब आप B सर्टिफिकेट का Exam देने जाते हो तो क्या-क्या शर्त आपको, मतलब क्या Exam को बैठने से पहले आपको क्या-क्या, इसमें क्या-क्या शर्तें होती है, जैसे कि मान लो आपकी कितने कैंप्स होने चाहिए, आपके फोटोज कैसे चाहिए, ठीक है, कि आपने इससे पहले कितने कैंप्स किए होने चाहिए, आप कौन से एनसीसी के कौन से ईयर में आपको होना चाहिए, ठीक है, ये सब कुछ चीजें यहाँ पे आ जाएगी। क्लियर है। चलिए उसके बाद बात करते हैं रिक्त स्थानों की पूर्ति करो। रिक्त स्थानों की पूर्ति करो में ये क्वेश्चन आपको पांच मार्क के लिए पूछा गया है। रिक्त स्थानों की पूर्ति करो, तो तीन ही क्वेश्चन है इसमें। एनसीसी के दो, दो कौन से देश है जो कि वाईईपी शामिल होते हैं। वाईईपी, वाईईपी का मतलब होता है यूथ एक्सचेंज प्रोग्राम। एनसीसी के कौन से दो देश है जो कि वाईईपी में शामिल होते हैं, तो यहाँ पे आप किन्हीं भी जो ग्यारह देशों में हमारी वाईईपी चलाई जाती है तो किन्हीं ग्यारह देशों में से आप दो देशों के नाम यहाँ पे लिख सकते हो, ठीक है। चलिए उसके बाद बात करते हैं कि ब्रिटिश लाइब्रेरी कहाँ पर स्थित है भाई। ब्रिटिश लाइब्रेरी कहाँ पर स्थित है, यह भी जो है कम से कम ये क्वेश्चन पांच मार्क के लिए तीन क्वेश्चन पूछे गए। तो फिर उसके बाद आजाद हिंद फौज की स्थापना किसने की, आजाद हिंद फौज की स्थापना किसने की, तो आपको पता है तो लिखिए, अगर नहीं पता है तो इसका आंसर भी मैं बता दूंगा, नेक्स्ट वीडियो में आएगा इसका आंसर भी। क्लियर है। चलिए उसके बाद ठीक है, आप सभी के मैं चैट बॉक्स में पढ़ रहा हूँ भाई, आप सभी के कमेंट्स में चैट बॉक्स में पढ़ रहा हूँ, ठीक है। जो भी डाउट्स होता है तो आप मुझे चैट बॉक्स में बता सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है उसमें, ठीक है। मैं इसके आंसर भी आपको बता दूंगा, टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। जितने भी बच्चे लाइव जुड़ चुके हैं बहुत बढ़िया, शाबाश सभी लोग, ठीक है। इस वीडियो को कंप्लीट हो जाने के बाद आप सभी को इस वीडियो को शेयर भी कर देना है, ठीक है, आपके सभी फ्रेंड्स के साथ, ताकि उनको भी थोड़ा सा एक आइडिया आ जाती है कि एग्जाम में कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो चलिए अब नेक्स्ट हमारा टॉपिक आता है नेशनल इंटीग्रेशन, जो कि तीस मार्क के लिए पूछा जाता है। राष्ट्रीय अखंडता, ये जो टॉपिक होता है राष्ट्रीय अखंडता, इसके ऊपर तीस मार्क के लिए पूछा जाता है। तो इसमें इजी क्वेश्चन है, भारत की पांच बड़ी नदियों के नाम लिखना है, भारत में जो पांच बड़ी नदियां हैं उनके नाम लिखना है, पांच मार्क का क्वेश्चन है। भारत के पड़ोसी देशों के नाम आपको यहाँ पे लिखना है, भारत के पड़ोसी देशों के नाम आप सभी, ओके। तो उसके बाद देखिए हमारे राष्ट्रपिता कौन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हमारे राष्ट्रपिता कौन है, ये भी क्वेश्चन दो मार्क के लिए पूछा गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात, बात करेंगे। भारत में माने जाने वाले वाले विभिन्न धर्मों के नाम लिखना है कि भारत में कौन से कौन से धर्म को माना जाता है। तो जो भी आपको आंसर पता है, जो धर्म के बारे में अगर आपको पता है कौन से धर्म है वो रिलीजन, वो यहाँ पे जो है आपको लिखना है। ये भी चार मार्क के लिए क्वेश्चन पूछा गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बात करते हैं। भारत के पांच प्रमुख स्वतंत्रता सेनानियों के नाम लिखना है भाई, भारत के पांच प्रमुख स्वतंत्रता सेनानियों के नाम लिखना है, ये भी क्वेश्चन पांच मार्क के लिए पूछा गया है, ठीक है।
चलिए उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर पूर्वी भारत के सात राज्यों के कम से कम चार राज्यों के नाम लिखो। उत्तर पूर्वी भारत के सात राज्यों में कम से कम चार राज्यों के आपको नाम लिखना है, ठीक है। उत्तर पूर्वी भारत के सात राज्यों में से कम से कम चार राज्यों के नाम आपको लिखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित के नाम लिखो। निम्नलिखित के नाम आपको लिखना है। भारत के राष्ट्रपति का नाम क्या है? भारत के राष्ट्रपति का नाम क्या है, यहाँ पे आपको लिखना है। फिर उसके बाद भार, भारतीय सेना के प्रमुख भाई भारतीय सेना के जनरल कौन है, जनरल, उनके नाम, उनका नाम आपको लिखना है। उसके बाद में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री का नाम लिखना है। भारत के रक्षा मंत्री का भी आपको यहाँ पे नाम लिखना है। उसके बाद में भारत के नौसेना अध्यक्ष का भी नाम आपको लिखना है, ठीक है। ये पांच क्वेश्चन है जो कि पांच मार्क के लिए पूछे गए थे, ठीक है। वेरी इजी क्वेश्चन है। चलिए उसके बाद अब बात करेंगे कि बाकी की जो वीडियो काफी लंबा हो रहा है, ठीक है, बाकी की जो जानकारी है हम पार्ट टू में देखेंगे, ठीक है। बाकी का जो पेपर है वो हम पार्ट टू में देखेंगे, ठीक है। आज का जो है हमारा पार्ट वन था, पार्ट वन आज का वीडियो था। पार्ट टू में जो है हम इसकी पूरी इंफॉर्मेशन देखेंगे, ठीक है। अगर आप सभी को आगे चल के फ्यूचर में अगर पूरे part one, part two, part three ये सभी वीडियोस देखना है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाओ, वहां पे एक आपको एक प्लेलिस्ट मिलेगी NCC question, NCC B certificate question paper, इस तरह से। या आप देखो कि यहाँ वीडियो एंड हो जाने के बाद आपको जो है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जब जैसे ही वीडियो एंड हो जाएगा तो यहाँ पे कुछ देर बाद एक वीडियो आएगा, वो ये जो है वो पार्ट वन मिलेगा आपको। यहाँ पे आप क्लिक करके पार्ट टू भी आप देख सकते हो, ठीक है। देखिए अगर आप सभी को पार्ट टू चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करो, यहाँ पे आप part one, part two, part three ये सभी वीडियोज यहाँ पे आप क्लिक करके सभी वीडियोज यहाँ से देख सकते हो। यहाँ पे कुछ देर बाद प्लेलिस्ट आएगी, उसके ऊपर क्लिक करो और पूरी वीडियोस देख सकते हो। टेंशन ना लीजिए, इसके आंसर भी बताएंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो चलिए बिल्कुल जितने भी बच्चे लाइव देख रहे हैं बहुत बढ़िया, शाबाश आप सभी का। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, चलिए तब तक के लिए टाटा बाय बाय सायनारा अलविदा। आपका कीमती समय निकाल कर वीडियो देखने के लिए शुक्रिया। मिलता हूं दोस्तों अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।